हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल संध्या kitchen में स्वागत है। आज हम आपको दही फ्राई करना बताएँगे या दही में तड़का लगाना, जो बहुत ही टेस्टी लगता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है, स्पाइसी भी लगता है इसको। आप इसको गरम गरम पराठे या गरम गरम रोटी के साथ या खाने के साथ सर्व कर सकते हैं। आप ये DAHI TADKA आप रायते की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें खीरा या और भी कोई फ्रूट्स डाल के आप सर्व कर सकते हैं। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने तीन कप दही लिया है। मसाले में एक चम्मच जीरा, एक चम्मच राई, लाल और हरी मिर्च, करी पत्ता और काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और हल्दी एक चम्मच और कुछ एक धनिया पत्ती और एक बारीक कटा हुआ प्याज। पैन में पहले हम तेल गरम करते हैं, उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, राई और कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे, करी पत्ता और लाल और हरी मिर्च हम डालेंगे। एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल के हम सब एक साथ मिक्स करके भून लेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम भुनेंगे। बहुत ही टेस्टी और तीखा चटपटा ये आपका दही तैयार होता है। इसमें नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। आप काला नमक यूज़ करेंगे तो और भी अच्छा लगेगा। थोड़ा सा इसमें आप लाल मिर्च पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। अब ये जो है प्याज मेरा अच्छे से भून गया है। अब हम दही को यहाँ अच्छे से फेंट लेते हैं। इस तरह से मैं दही को अच्छे से मैं फेंट लूँगी, जिससे एक भी दही में लंग्स ना रहे। और ये मेरा प्याज जो है अच्छे से भून रहा है धीरे धीरे। लाल और हरी मिर्च सब एक साथ हम भून लेंगे। मैं इसमें मसाले मिक्स करूँगी। एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, काली मिर्च पाउडर डाल के हम सब एक साथ भून लेंगे। नमक आप स्वाद अनुसार ही डालिएगा। ये सभी मसाले एक साथ हम भून के और इसको हम गैस जो है बंद कर देंगे। दही को इस तरह से हम फेंट लेंगे एक बार और। और गैस बंद करने के बाद ही, ठंडा हो जाने के बाद ही मिश्रण इसमें दही डालना है। इस तरह से दही देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है दही का। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, देखने में बहुत ही सुंदर यम्मी है ये। मसाले का मिश्रण ठंडा होने के बाद ही आप दही मिक्स करिएगा इसमें, नहीं तो दही जो है फट जाती है। अब मैं दही के ऊपर से गार्निश कर लेंगे धनिया पत्ती और कस्तूरी मेथी से। थोड़ा सा चाट मसाला डाल के गार्निश कर लेंगे, जिससे दही मेरी बहुत ही टेस्टी और चटपटी हो जाएगी। तो ये मेरा दही फ्राई तैयार हो गया है। मेरे वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे और भी आगे recipe की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।